वो स्थायी कैसे करें? जैसे दस में से पाँच छः बार तो हम स्वीकार कर लेते हैं किसी व्यक्ति विशेष के प्रति, हम स्वीकार भाव ले आते हैं कि ये व्यक्ति तो ऐसा ही है, लेकिन कुछ मौक़ों पर हम चूक जाते हैं, कुछ मौक़ों पर उससे अपेक्षा करने लगते हैं, जबकि हम वर्षों से जानते हैं कि वो व्यक्ति वैसा ही है और वो बदलने वाला नहीं, लेकिन हम स्वीकार भाव को स्थायी नहीं रख पाते। ये यही मेरा सवाल है कि उसको स्थायी कैसे करें?
मनुष्यों के बारे में हम जरूरत से ज्यादा अपेक्षा करते हैं। थोड़ा ख्याल करें, अन्य सब चीजों का हमें स्वीकार भाव है। सूरज गर्म है, इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, कब से गर्म है? दस अरब साल से, अगले पांच अरब साल और गर्म रहेगा, वैज्ञानिक कहते हैं। हमें स्वीकार है कि सूरज की धूप गर्म होती है, पूरे हृदय से स्वीकार है। एक कुत्ता भौंकता है, हम यह बात जानते हैं कुत्ते की आवाज ऐसी है और हमें स्वीकार है। कोयल की आवाज ऐसी है, कौए की आवाज ऐसी है। फूल खुशबू देता है, कांटा चुभता है, सब अपने अपने गुणधर्म में अपनी अपनी क्वालिटी के साथ जी रहे हैं और इसमें हमें कहीं कोई समस्या नहीं होती। कमल कमल है, चांदनी का फूल चांदनी का फूल है, हम कभी उनकी तुलना नहीं करते, हमें स्वीकार है। तो प्रकृति में बाकी सब हमें स्वीकार है। अभी गर्मी का मौसम गया, फिर बरसात का मौसम आ गया, अब बस बरसात जाने वाली है, ठंड का मौसम आ जाएगा, हम फिर जानते हैं फिर गर्मी आ जाएगी, फिर बरसात आ जाएगी, फिर ठंड आ जाएगी। हमें स्वीकार है। काश जैसा हमने जगत में और सब कुछ स्वीकार किया है वैसा ही हम मनुष्यों को स्वीकार कर लें, और उसकी शुरुआत सबसे पहले स्वयं से करनी होगी। सबसे पहले मैं अपने आप को स्वीकार लूं कि मैं जैसा हूं, प्रकृति ने जैसा बनाया है, प्रभु की यह रचना जैसी है, मैं पूरे हृदय से प्रेम भाव से स्वीकार करता हूं अपने आप को।
आपके चरणों में नमन। प्रभु जी, साक्षी भाव के बाद क्या केवल होना मात्र रह जाता है? कृपया मार्गदर्शन करें।
साक्षी भाव के बाद केवल होना मात्र नहीं रह जाता, कुछ और भी रह जाता है। पहले हम जिसको समझते थे स्वयं का होना, आत्मा, हम स्व की खोज में, मैं कौन हूँ की खोज में अध्यात्म की यात्रा करते हैं, लेकिन अंततः हम पाते हैं कि हम जिसे समझते थे स्वयं का होना, उसमें कहीं ना कहीं अहंकार और अस्मिता का भाव था। मैं हूँ ऐसा भाव था। स्व की खोज में हम निकले थे, लेकिन हम पाते हैं अंत में कि स्व तो नहीं मिला, सर्व मिला। आत्मा नहीं मिली, परमात्मा मिला। बड़ी विचित्र घटना घटती है। इसको ऐसे ही समझें कि कोई व्यक्ति अपने घर के आंगन में एक गड्ढा खोदता है, कुआं बनाता है वो खोज में चला था कि मेरे कुएं का पानी। शुरू शुरू में ऐसा लगता है कि हाँ मेरा कुआं बन गया, ये मेरे कुएं का पानी है, लेकिन बाद में और गहराई पे खोजने पे पता चलता है कि मैं जिसे मेरे कुएं का पानी कह रहा था, वास्तव में वह मेरा कुआं नहीं, न मेरे कुएं का पानी है, एक विशाल भूमिगत जल भंडार है, अंडरग्राउंड वाटर टेबल। वास्तव में वह है। हाँ, मैंने जो गड्ढा खोदा जिसको मैं मेरे घर का कुआं कह रहा हूँ, वो एक विंडो है, एक खिड़की है जिसमें से वह भूमिगत जल भंडार दिखाई दिया। तो आत्मा नहीं मिलती, परमात्मा मिलता है, स्वयं का होना विलीन हो जाता है और सर्वात्मा का एहसास होता है। तो अध्यात्म की यात्रा बड़ी विचित्र है। हम चलते हैं मैं कौन हूँ की खोज में और पता चलता है मैं हूँ ही नहीं, और जो है उसका नाम दिया नहीं जा सकता। वह
मैं सागर से डॉक्टर आनंद संघ बोल रहा हूँ। मैं स्वामी जी से पूछना चाहता हूँ कि अवचेतन मन में जो कचरा इकट्ठा हुआ है, जो ग्रंथि बन गई है, क्या वो हंड्रेड परसेंट निकल सकती हैं? साफ हो सकती हैं?
इन्होंने पूछा है कि हमारे अवचेतन मन में जो ग्रंथियां इकट्ठी हो गई हैं, क्या वो सौ प्रतिशत निकल सकती हैं? सौ प्रतिशत निकालने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ी बहुत सफाई हो जाए ताकि हम कुछ मिनट के लिए निर्विचार जागरूकता में पहुंच सकें, ओंकार श्रवण में डुबकी लगा सकें, इतना पर्याप्त है।
मैं दिल्ली से बाबा। बार बार प्रेम छूट जाता है और क्रोध ऊपर आ जाता है तो उससे कैसे छुटकारा हो?
इन्होंने पूछा है कि प्रेम की भावना बार बार छूट छूट जाती है, चूक जाते हैं प्रेम से, क्रोध और घृणा उभर आते हैं, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि बचपन से ही हमें तुलना सिखाई गई, कंपैरिजन सिखाया गया, कंपटीशन और प्रतियोगिता सिखाई गई, प्रेम तो कहीं सिखाया नहीं गया। हम कहते हैं स्कूल में हमारे क्लासमेट हैं, हमारे मित्र हैं, पर वास्तव में ये मित्र नहीं है, क्योंकि हमारे परिवार वालों ने सिखाया कि तुम्हें क्लास में फर्स्ट आना है, और हमारे प्रत्येक मित्र को भी सिखाया गया है कि तुम्हें क्लास में फर्स्ट आना है।
अनहद टाडा। मैं इंदौर। हाँ। हाँ। मेरे गुरुजी हैं। हाँ ये ओशो। हाँ। मैं जब चार महीने का था तब से। हाँ। बहुत अच्छा।
मुझे इनके साथ ही जुड़ना है। मैंने इसमें बहुत कुछ सीखा है। प्रेम, ध्यान और भी कई सारी चीज़ें।
माँ प्रेम माधुरी, मैं दिल्ली से हूँ। ये बहुत बढ़िया है। मैं 18 साल से ओशो के भाई से जुड़ी हुई हूँ, ओशो अनुज Swami Shailendra Saraswati जी से। जी, बहुत अच्छा है। और इसमें गीता पर सिखाया जा रहा है तेरहवां अध्याय पे, और वैसे जीवन जीने की कला जो अपने को नहीं आती है, मेनली क्यों हम क्रोध में रहते हैं, क्यों अशांत रहते हैं, क्यों भागते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, इस बारे में बताया कि स्थिर रहो, जो प्रकृति ने देना है वो आपको बैठे हुए भी मिलेगा, उतनी भागने की ज़रूरत नहीं है। जी, 2004 से जुड़ी हूँ। मेरे जीवन एकदम आनंदपूर्ण है, भागदौड़ छूट गई, कामना छूट गई, क्रोध छूटा, हाय हाय जो अपने को और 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 बहुत कुछ चाहिए ना, वो स्टॉप हो गया, जो है उसमें आनंदित रहना आ गया। हम यहाँ तो आगे भागते हैं या पीछे भागते हैं, हम जहाँ हैं बस वहाँ नहीं जीते, तो अपने को प्रेजेंट में जीना आ गया। अब यहाँ हूँ तो मुझे ना घर ना बच्चे कुछ याद नहीं, घर जाएंगे तो घर के हो जाएंगे, बच्चों के पास होंगे तो बच्चों के हो जाएंगे, जहाँ रहो पूरे जियो। हम यहाँ तो भूत या भविष्य, प्रेजेंट में अपने को जीना ही नहीं आता, तो यहाँ प्रेजेंट में जीना सिखाया गया। जी जी, मेरा पूरा परिवार ओशो समर्पित है जी, 2004 से ही। जी, मेरे बच्चे भी सन्यासी हैं, मेरे पति भी, मेरी सिस्टर इन लॉ भी। जी जी, 2004 से कंटिन्यू। कहीं और जाते हैं उतना मज़ा भी नहीं आता, बस ऐसे ही जिज्ञासापूर्ण चले गए थे। परेशानी के दौर गुजर रहा था, सुसाइड पॉइंट पे खड़े हुए थे, जिए या मरे, बस ओशो ने खींच लिया और बाबा के पास पहुंच गए। अरे घर में परेशानी होती है, कुछ होती है, बहुत छोटी को बात को हम राई को पहाड़ बना देते हैं, वो बना दिया गया था, तो अब लग रहा था जीना बेकार है। ऐसे लोग होते हैं, बस हमको चाहिए ये भी अच्छा हो, पति भी अच्छा हो, अपनी गलती दिखती नहीं है, बच्चे खराब हैं, पूरा संसार खराब है, अपन अच्छे हैं, बस वो ये दृष्टि बदल, हाँ वो दृष्टि बदल देते हैं, वाह तुम खराब हो बाकी सब अच्छे हैं, बस जैसे ही उन्होंने ये कहा तो दृष्टि बदली, दुनिया जन्नत हो गई, बस एकदम जीने का मन हुआ और अभी बहुत सारा जीने की इच्छा है। जी जी, thank you.
स्वामी दुर्गा शंकर जी भारती 1978 में ओशो से दीक्षा ली थी पिताजी ने। और मैंने जो है देवतालगढ़ा से 96 में दीक्षा ली ओशो। दौड़ भाग, टेंशन जो है सब परिवर्तित होता है, गुस्सा कम आता है, भोजन करने में कोई व्यसन वगैरह वो अपने आप छूट जाता है, उसको छोड़ना नहीं पड़ता। मन में शांति बनी रहती है, आत्मिक शांति मिलती है, दूसरे के प्रति थोड़ा दया का भाव उत्पन्न होता है सामने वाले के प्रति।
स्वामी अमानो योग, समीर सराफ, सागर एमपी। मैं सन नब्बे में मैंने संन्यास लिया था गाडरवारा में। और ओशो रिश्ते में नाना भी लगते हैं तो बचपन से ही सुनते चले आ रहे थे। मेरी ज़िंदगी बड़ी विचित्र सी रही, विचित्र सी गुजरी। बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे जीवन में। उनमें आज की स्थिति में ये हो गया कि कुछ भी नहीं बचा अंदर, उस मालिक के अलावा कुछ भी नहीं बचा, प्रेम और प्रेम और सिर्फ प्रेम बचा। वो भी ओशो को सुनते, देखते, मानते अंदर कुछ घटित हो गया। चल रही है गाड़ी मजे में, बहुत मजे में।
मेरा नाम है ओशो अनुरागी।
नाम।
आरुष सराफ, सागर एमपी से आया मैं भी। तो मैं अभी इसी अप्रैल में जुड़ा, अप्रैल 2023 संन्यास लिया है। हाँ, सागर से। मेरी है थर्टीन, तेरह साल। हाँ। आ, मैं मेरे यहाँ पर ये चल रहा था तो नाना नानी जो माँ बाबा हैं वो नाना नानी रखते थे। तो एक दिन मैंने भी सोचा मैं भी संन्यास ले लूँ। फिर जब संन्यास लिया तो उसमें पूरी गुस्सा मुस्सा जो पहले आती थी ना अप्रैल के पहले इतनी गुस्सा, वो गुस्सा चली गई, बिल्कुल मतलब फ्री फ्री लग रहा है, शरीर हल्का हो गया।
आपके पापा मम्मी क्या करते हैं?
हाँ, मेरे पापा मम्मी, मेरे पापा पापा मम्मी, मेरे पापा की फैक्ट्री है और मम्मी हाउस वाइफ।
पापा पापा मम्मी भी जुड़े हुए हैं इनके?
हाँ।
तो जब आपने बोला कि मुझे भी संन्यास लेना, तो पापा मम्मी ने क्या बोला?
पापा मम्मी ने बोला ले लो, अभी नाना जी आ रहे हैं तो सागर में ले लो संन्यास, तो ले लिया।
क्या क्या सीखा आपने?
इनसे बहुत ध्यान करना सीखा, शांति आ गई।
आगे क्या करना है?
आगे अभी देखो क्या होता है, परमात्मा क्या करवाती है।